Subscribe कीजिए savvy share academy को और प्रेस कीजिए bell icon for more updates.
हाँ दोस्तों, जैसे मैंने कल कहा ही था कि बुल और बेयर में टग ऑफ वॉर चल रहे हैं और इस टग ऑफ वॉर में बुल ने आज विजय प्राप्त किया, क्योंकि जैसे मैंने कहा था कि भाई चांसेस है कि मार्केट में गिरावट आ सकता है, लेकिन यहाँ पर बुल ने अपने को मजबूत करके और बाइंग फोर्स को बढ़ाया और उस तरह से एक प्लस पॉइंट हुआ आज Sensex में। और Sensex ने जैसे आप देखा ही है आज आपने कि fifty seven thousand six eighty four six hundred nineteen point point nine two एक परसेंट प्लस रहा, one point zero nine percent. और Nifty फिफ्टी भी seventeen thousand one sixty six one eighty three point seven zero just exactly one point zero eight percent ऊपर रहा। तो वास्तव में दोस्तों यहाँ पर आपने देखा होगा सुबह से मार्केट ने ओपनिंग ही पॉजिटिव दिखा दिया, नंबर वन। तो अब ये आसार थे कि भाई कोई बात या न्यूज़ नेगेटिव आ जाए तो गिर सकता है, और वैसा कोई बात भी से रहा नहीं और एक तरफ से मार्केट अपने को स्टेबल रखा। हाँ ये बात है कि आपने देखा ही होगा कि यहाँ तक कि सात सौ के ऊपर भी Sensex चला गया था और उसी हिसाब से और वहां से भी छह सौ साढ़े छह सौ मेंटेन रहा। एक बार चार सौ का लेवल भी दिखा दिया था और दोपहर तक लगभग तीन सौ का भी लेवल आ गया था। फिर भी क्लोजिंग के आसपास अढ़ाई बजे के बाद पौने तीन और तीन बजे के आसपास मार्केट ने फिर से अपने आप को पॉजिटिवली बाउंस बैक किया और आगे चलकर कुल मिलाकर पॉजिटिव में ही क्लोजिंग रखा। तो दोस्तों इसमें दो बातों का आपका विशेष ध्यान हो। एक तो ये कि आप देख ही रहे हैं कि जहां तक है कि मार्केट में बाइंग फोर्स तो आया है, फिर भी जो रेंज में आज का क्लोजिंग है वो छह सौ उन्नीस पॉइंट और एक सौ तिरासी पॉइंट। और आप जानते हैं कि कल वीकली एक्सपायरी है मार्केट में। वीकली एक्सपायरी में क्या होता है कि ज़्यादातर मार्केट वॉलेटाइल हो जाता है। किसी को अपना, कई लोगों ने जो पुट लिया है वो स्क्वायर अप करेंगे, कुछ बाय का मतलब कॉल का विषय करेंगे। तो इस रसाकसी में बोले तो वही टग ऑफ वॉर में हो सकता है मार्केट ज़्यादातर कल वॉलेटाइल रहे। और उस वॉलेटिलिटी में ये है कि दोस्तों खास करके मेरे इन शब्दों पे विशेष ध्यान हो दोस्तों कि खास करके जब तक Sensex अट्ठावन हज़ार छह सौ या उसके ऊपर नहीं जाता है, या उसी तरह से Nifty सत्रह हज़ार पाँच सौ के ऊपर जब तक ये नहीं मेंटेन होता है, तब तक मार्केट रेंज बाउंड ही रहेगा।
इस बात को आप नोट कर लीजिए, ध्यान में ले लीजिए। मैं फिर से दोहरा रहा हूं कि Sensex बुलिश ट्रेंड तभी पूर्ण रूप से पकड़ पाएगा जब ये अट्ठावन हज़ार छह सौ एंड अबोव चले और Nifty सत्रह हज़ार पाँच सौ के ऊपर चले। जब ये दोनों लेवल के ऊपर, अगर ये दोनों लेवल जो मैंने अभी बताया आपको Nifty और Sensex का, इसके ऊपर जैसे ही ये चलना शुरू कर देगा तो पूर्ण रूप से पूर्ण रूप से मैं कह सकता हूं दोस्तों कि मार्केट बुलिश ट्रेंड में आ जाएगा और वो बुलिश ट्रेंड मेंटेन भी हो सकता है आगे के दिनों में भी। तो ये दोनों पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है मार्केट के टर्म से। और तब तक यही है कि जैसे कि हम देख रहे हैं कल कुल मिला के, अगर कल की तारीख में अगर आप मुझे पूछते हैं कि कल का क्या रूप होगा, यानी दो दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के दिन मार्केट दोस्तों ऐसे वास्तव में बुलिश ही है, वास्तविकता ये है, क्योंकि ये जो वेरिएंट और ये सब के नाम से मार्केट को गिराने का एक, मैं क्या कहूँ दोस्तों, मेरे शब्द आपको अजीब लगेंगे, ये मार्केट को गिराने का एक बहाना बन जाता है। और क्या कहें, क्योंकि किसी भी तरह का न्यूज़ जो नेगेटिव है मार्केट को गिराने का ही एक विषय बनता है। तो वास्तव में मैं स्वयं खुद मानता हूं दोस्तों कि मार्केट को पूर्ण रूप से बुलिश ही रहना चाहिए आगे भी। फिर भी ये जो कहते हैं ना ग्लोबल शॉक्स इंडिया को लगते रहते हैं, फॉरेन का जस्ट कंट्री के जो भी जस्ट जो स्टॉक एक्सचेंजेस हैं वहां पर अगर नेगेटिव ट्रेंड आ जाता है, European market, Asian market, American market, ये सारे यहाँ हमें क्या ग्लोबल शॉक्स लगते रहते हैं, जबकि हम अपनी दुनिया में स्थिर रूप से चलते रहते हैं, यानी Sensex Nifty अपनी पॉजिटिव ट्रेंड में चलने का पूर्ण रूप से प्रयास जारी रहता है। और बुल भी यही चाहते हैं कि मार्केट को एक और सही लेवल पे लिया जाए और ले जाया जाए, क्योंकि अभी भी मैं मार्केट को बुलिश ट्रेंड में ही देख रहा हूं दोस्तों। तो कुल मिला के दोस्तों सेकेंड दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के दिन में ये देख रहा हूं कि मार्केट वॉलेटाइल रहेगा, क्योंकि वीकली एक्सपायरी है इस कारण से। लेकिन उस वॉलेटिलिटी का जो रिजल्ट देख रहा हूं दोस्तों आगे के ट्रेंड पे ही है, क्योंकि इस समय दोस्तों Sensex और Nifty के सारी कंपनियां पूर्ण रूप से देखा जाए तो पूर्ण रूप से देखा जाए तो बेरिश मोड पर ही खड़ा है। आज तो सिर्फ ऑटो सेक्टर, I T sector और मेटल ने ही मार्केट को ज्यादा सपोर्ट दिया, जिसके फलस्वरूप मार्केट प्लस पॉइंट पर रहा, खास रूप से ये बात रहा। तो मैं यही कहूंगा दोस्तों कि जहां तक है यहाँ ये सपोर्ट अगर बरकरार रहा और बाइंग फोर्स आगे भी रहा तो मार्केट को बुलिश ट्रेंड में ही जाना चाहिए।
तो बाइंग फोर्स आना ही आना है। और मेरे हिसाब से कल अगर वॉलेटाइल रहा भी मार्केट तो जो क्लोजिंग होगा वो पॉजिटिव ट्रेंड में ही होना चाहिए, जहां तक ये मेरा मानना है। बाकी तो न्यूज़ का विषय दोस्तों आप जानते ही हैं कि न्यूज़ कोई भी मार्केट को कोई भी लेवल पे टर्निंग दे देता है। इसे न्यूज़ के ऊपर तो दोस्तों वो हमारे लिए एक्सेप्शन नहीं हमें रखते हैं। फिलहाल तो इन जनरल मार्केट पॉजिटिव रहेगा, बुलिश रहना चाहिए जहां तक है मार्केट के पॉइंट से कह रहा हूं दोस्तों। बस यही कहना था दोस्तों आपके नॉलेज के लिए। और चलते चलते यही कहूंगा कि ऑडियो के एंड में जो मेरा सर्विसेज है उस पर आप विशेष ध्यान से पढ़िए और उस सर्विस में आपको जो सुटेबिलिटी आपको लगता है उससे संबंधित आप व्हाट्सएप में मैसेज कीजिए, आपको सारी जानकारी प्राप्त हो जाएगी। चलिए फिर मिलते हैं, फिर मिलते हैं।